पूरे जीवन में जैसे हमारे संस्कार होते हैं, उसी का जो निचोड़ है, उसी की जो समरी है, वही हमारे अंतिम समय में हमारे सामने आती है। तो जैसा विचार होगा अंतिम समय वैसी ही गति हो जाती है। तो हमने पूरे ज़िंदगी भर जो विचार किए, जैसे कर्म करें, वही सभी कुछ हमारे मृत्यु के समय हमारे सम्मुख आ जाता है। जैसे किसी कंपनी में एक बैलेंस शीट बनती है, प्रॉफिट एंड लॉस की शीट बनती है कि कंपनी घाटे में रही या नुकसान में या फिर फ़ायदे में रही, जो भी चीज़ें होती हैं वो सामने स्पष्ट आ जाती हैं। उसी प्रकार से जब अंत समय आ रहा होता है तो हमने कितने पाप किए, कितने हमने पुण्य करे, हमने कुछ दिव्य कर्म किए भी या नहीं किए, हम किस तरह के व्यक्ति रहे, हमारा क्या स्वभाव रहा, कैसे कैसे विचार हम करते थे, वो सभी चीज़ें हमारे सामने आके खड़ी हो जाती हैं। तो जो सार है, वो जो निचोड़ है, वो सामने आ जाएगा। तो जिन विचारों से रंगा ये जन्म होगा, वैसा ही अगला जन्म उन्हीं विचारों से रंगा हुआ ही पैदा होता है। यानी आपने जो पिछले जन्मों में किया, जिस तरह के विचार रखे, वैसे ही विचार आपके इस जन्म में आ जाते हैं। तो कई बच्चे बचपन से ही बहुत समझदार होते हैं और कई लोग तो बड़े होकर भी समझदार नहीं होते, वो मूर्ख के मूर्ख रहते हैं, यानी अल्प बुद्धि होते हैं, उनमें मैच्योरिटी नहीं होती, बड़े ही बचकाने और जुवेनाइल रहते हैं। तो मैच्योरिटी आती है जब व्यक्ति के अंदर समझ आने लगती है। तो कुछ लोग वो समझ पुराने जन्मों से लेकर आते हैं। तो पुराने जन्मों के जो संस्कार हैं, जो चीज़ें हैं, वो आपकी अगले जन्म में आती हैं, यानी इस जन्म में आपकी आ जाएंगी जो पिछले जन्म में किया, और इस जन्म के जो संस्कार होंगे वो अगले जन्म में चले जाएंगे। तो जो शुभ संस्कार होते हैं, यानी पुण्य कर्म, हमारी अच्छी आदतें, हमारा मुस्कुराना, हमारा लोगों के लिए एक प्रेमपूर्ण, एक स्नेहपूर्ण, एक मैत्रीपूर्ण दृष्टि, हमारे अच्छे भाव, किसी के लिए कुछ भी प्रार्थना करना, अच्छा कहना, अच्छा बोलना, किसी के दिल तक पहुंचना और किसी की मदद कर देना, चुपके से जाके मदद कर देना। कई बार तो उस व्यक्ति को पता भी ना चले आपने मदद कर दी, इसे निष्काम भाव कहा जाता है। यानी कि शुभ कर्म करिए। शुभ कर्म, शुभ संस्कारों को गीता ने क्या बोला है? उत्तरायण, शुक्ल पक्ष के संस्कार, दिन के संस्कार, सूर्य के संस्कार, तो इस प्रकार से बोला गया। और अशुभ संस्कारों को जो बुरे होते हैं, जब हम किसी का बुरा करते हैं, जब हम किसी की दुख में खुशी मनाते हैं। किसी का घर जल जाए, किसी का धन चोरी हो जाए तो हमें बड़ी तृप्ति मिलती है। किसी की मृत्यु पर तृप्ति मिले तो ये अशुभ संस्कार हैं, यानी हमने बुरा किया, बुरा सोचा। यदि हम बुरा नहीं कर रहे लेकिन सोच भी रहे हैं तो भी कहा जाता है ये अशुभ संस्कार हैं। आपने बीज डाल दिया, नींव तो रख ही दी। ऐसी नींव हमें नहीं रखनी, ऐसे बीज हमें नहीं डालने हैं। इन्हें रात्रि के, कृष्ण पक्ष के, इन्हें दक्षिणायन के, इन्हें रात के संस्कार कहते हैं, जो अशुभ संस्कार माने जाते हैं। तो भगवान क्या कहते हैं, चैप्टर एट के अंदर जो डिस्कशन है, जो वर्णन आया है, जो चर्चा की गई है, वो डिस्कशन यह है कि हम हर समय दिव्यता में रहें, हर समय हम अच्छा सोचें। जो मृत्यु की तैयारी के बारे में बताया गया, जिस प्रकार के प्रश्न अर्जुन ने पूछे कि मरण काल में क्या होता है और उसकी तैयारी कैसे की जाती है, तो उसके बारे में भगवान कहते हैं कि आप जैसा पूरे जीवन भर करेंगे, अंत काल में आपके सामने वही कुछ सामने आता ही आता है, उसे आप कभी भी बच नहीं सकते, बचना हो ही नहीं सकता, क्योंकि वह स्वभाव आपके भीतर रमा हुआ है। कई लोग क्या कहते हैं, भगवान श्री कृष्ण की गीता सुनकर, जिसके अंदर लिखा है कि अंत समय जैसा विचार आया वैसा ही अगला जीवन हो जाएगा। तो कुछ लोगों को क्या लगता है, कुछ लोग सोचते हैं कि पूरा जीवन तो मज़े कर लेते हैं, दुनिया भर की चीज़ें ऐशो आराम लग्जरी में जीवन जी लेते हैं, अंत समय में देखा जाएगा, अंत समय में राम राम कर लेंगे, ओम नमः शिवाय कर लेंगे, दो चार मंदिरों में चले जाएंगे, कोई टेम्पल बनवा देंगे, तो इसी में ही हमारी मुक्ति हो जाएगी। परंतु ऐसा नहीं होता है। श्री कृष्ण की गीता इस चीज़ को पूरी तरह से नकार देती है। लोग क्या करते हैं, अंतकाल में काशी चले जाते हैं। हम दूसरे धर्मों में भी देखते हैं लोग क्या करते हैं, चर्च जाएंगे, पोप के सामने जाकर कन्फेस कर लेते हैं, सोचते हैं शायद इसी से ही मुक्ति हो जाए, परंतु ऐसा नहीं है। श्री कृष्ण की गीता कहती है जैसा आपने पूरे जीवन को बिताया वैसा ही आपका फिर अगला जन्म होगा, वैसी ही अगली गति होगी, क्योंकि स्वभाव बदलता नहीं। तो क्या आपने करना है, आपने हर क्षण परमात्मा का नाम लेना है, परमात्मा की याद में, परमात्मा के प्रेम में रहना है और परमात्मा को अनुभव करना है। लोग क्या करते हैं, अपने जीवन को बिताते हैं ईर्ष्या में, कंपटीशन में, द्वेष के अंदर। लोगों से कंपटीशन करेंगे, अपने आसपास के लोगों के साथ, किसी को नीचा दिखाना चाहते हैं और नीचा दिखाकर बड़ी ही खुशी मिलती है। परंतु ये सभी राक्षसी आसुरी वृत्तियां हैं, हम इन्हें क्यों बढ़ा रहे हैं अपने अंदर?
जब भी भगवान का नाम हमारे मुख से हटेगा, उसका स्मरण हटेगा, तो तुरंत क्रोध, ईर्ष्या, लोभ, मत्सर, ये सब कुछ हमारे अंदर प्रवेश कर जाता है। अब लोग सोचते हैं हम इसे कैसे कर पाएंगे, तो बड़ा मुश्किल है, अब हमें काम भी करना है और साथ में जीवन भी जीना है, फिर भगवान का नाम कैसे लिया जाए। तो भगवान श्री कृष्ण कहते हैं चैप्टर एट के अंदर कि मृत्यु की भी तैयारी की जाती है। यानी लोग तो सोच लेते हैं जैसे मृत्यु तो आएगी ही नहीं, दूसरों की आती होगी, हमारी तो आएगी ही नहीं, भूल ही जाते हैं, क्योंकि जीवन की आपाधापी में पता ही नहीं चलता, इतना केओटिक लाइफ है, इतना भागा दौड़ी है, तो इस भागा दौड़ी के अंदर पता कैसे चलेगा। परंतु श्री कृष्ण कहते हैं कि इस संग्राम के अंदर, जीवन के संग्राम में, जीवन के इस युद्ध के अंदर जो परमात्मा को प्रेम करता है, जब हम किसी को प्रेम करते हैं तब उसको याद नहीं करना पड़ता, उसकी याद तो हमेशा ही आती है। किसी भी वस्तु को देखकर उसकी याद आ जाएगी, फूलों को देखकर याद आ जाएगी, कोई मित्र आ गया तो उसको देखकर याद आ जाएगी। हमें चारों ओर फिर वही व्यक्ति दिखाई देता है और उसी का नाम लेने का मन करता है। तो बिल्कुल ऐसे ही जो परमात्मा को प्रेम करते हैं उन्हें परमात्मा को याद नहीं करना पड़ता, परमात्मा अपने आप ही उन्हें याद आते हैं और हमेशा मन करता है परमात्मा का नाम लें, परमात्मा की तरफ चलें। तो चैप्टर एट में मृत्यु की यानी अंतकाल के समय में क्या है वो बताया गया है कि मनुष्य किस तरह से तैयारी करेगा अपनी। साथ ही साथ जो दूसरी चीज़ बताई गई है वह है ब्रह्मा के दिन और रात। कहते हैं ब्रह्मा का जो एक दिन होता है वह सहस्त्र युग का होता है। इसी प्रकार ब्रह्मा की जो रात्रि होती है वह भी सहस्त्र युग की होती है। अब प्रश्न यह आता है हम इसे क्यों जानें कि ब्रह्मा के कितने दिन हैं, क्या रात है, क्यों हम इस कैलकुलेशन में फंसें और क्यों हम इस ज्ञान को प्राप्त करें। तो यहाँ पर श्री कृष्ण कहते हैं कि जानना आवश्यक है। क्यों? क्योंकि जो सेंसेस का प्लेजर है, सेंसेस का सुख है, वो क्षणिक है। ये मनुष्य को पता होना चाहिए, क्योंकि स्वर्ग के लालच में जो लोग पूजा पाठ प्रार्थना करते हैं, पुण्यों को अर्जित करते हैं, उन्हें स्वर्ग तो मिल जाता है, ब्रह्मलोक भी मिल जाता है, परंतु वह ये भूल जाते हैं कि स्वर्ग के लालच में, इस ब्रह्मलोक के लालच के अंदर वे फंस गए। वहाँ उन्हें सेंसेस का सुख तो मिलेगा, यानी इंद्रियों का प्लेजर तो पूरा मिलेगा, सुख प्राप्त होगा, लेकिन यह सभी नाशवान है, यानी एक दिन समाप्त होंगी और जब समाप्त होंगी, चाहे उसमें सहस्त्र युग लगें, तो वापसी दोबारा आपकी यात्रा संसार में ही आएगी, आप संसार चक्र में ही फंसेंगे।
तो मनुष्य क्या करे? मनुष्य अपरा से नहीं परा से जुड़ने का प्रयास करे, परब्रह्म से जुड़ने का प्रयास करे। तो यहाँ पर बताया गया कि ब्रह्मा का जब दिन होता है तब ये संसार की उत्पत्ति होती है और रात्रि में संसार का प्रलय हो जाता है। तो मनुष्य को जो सत्ता है, अविनाशी सत्ता, अनुपम सत्ता, उससे जुड़ने का प्रयास करना चाहिए।